स्वागत है आपका इंडिया की बात में मैं आभिसार शर्मा और मेरे साथ हैं भाशा और प्रग्या और आज जो तीन मुद्दे में आपके सामने लेकर आया हैं वो कुछ इस तरह से हैं मुद्दा नमबर एक जारखंड के मुख्यमंत्री हेवन सोरेन की गिरफतारी अगला नमबर किसका मुद्दा नमबर दो नितीश कुमार एक बार फिर पलट गए इसका क्या सर होगा बिहार की राजनीती पर और मुद्दा नमबर तीन उत्तरपदेश पश्यम मंगाल में तनाव कॉंग्रिस और उसके घटक दलों के बीच इंडिया घटबंधन में एक बार फिर संकट डिखाई दे रहा है मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे सबसे बड़ी खबर के साथ हेबन सोरेन जिन्हें E.D. ने गिरफतार कर लिया गया है मगर जाते जाते उन्होंने चमपए सोरेन को मुख्य मंत्री बना दिया है याद कीजे उससे ठीक एक दिन पहले तेजस्वी यादव और उससे भी एक दिन पहले उनके पिता लालू यादव जो है वो E.D. के सामने हाजर होते है मोदी सरकार क्या चाहती है कि 2024 की लोग सभाच चुनावूं से पहले पूरा जो विपक्ष है वो जेल में डाल दिया जाए क्या है इस मुद्विकापन शुरुवात करेंगी भाशा अभिसार एक बात बिलकुल साफ है कि यही है मोदी राज यही है संगोल राज और यही है लोग तंत्र का चीर हरण जिसका जिक्र मोदी जी खुद पारलेमेंट के बाहर कर रहे हैं और वो दरसल इस पूरे इलाके को खास और से उत्तर भारत को विपिक्ष विहीन बनाना चाहते हैं ताकि कोई न रहे जो भी चुनोती दे रहा है वही ब्रश्ट है 2014 से लेकर 2014 आ गया अभिसार एक भी उनका नेता एक भी उनका मुक्हमंत्री आज तक ED के घेरे में नहीं आया ऐसा कैसा हो गया मोदी जी कि विपक्ष ही सिर्फ करप्ठ है और आपके हाँ बस रामराज है अभिसार क्या है इस पर आपका पंच इस मुद्धे पर मेरा पंच ये है कि लोगों के जहन में सवाल है कि भाच्पा खुले आम दबंगई से सब क्यूं कर पाती है और उसकी वज़ा साफ है अदालतों की चुप्पी राजनेताओं का बुन्यादी लालच जाच एजनसीज की लाचारी इन तमाम चीजों के चलते भाच्पा प्रचार तंत्र की जरिये अपनी बात कह पाती है और उसे कट घरे में रखने वाला कोई नहीं है इसलिए ये सब हो रहा है प्रग्या क्या है इस मुद्दे का पांच अभिसार अभी तो संशे ऐसा है कि भाजपा कहीं करप्शन से लड़ते लड़ते लोग तंत्र से ही तो नहीं लड़ने लगी है वो करप्शन के मुद्दे को उठा रही है बार बार पर क्या करप्शन पे असल में चाहे संजे सिंग हो चाहे मनी सिसोधियां सत्य इंद्र जैन हो तो क्या अगला नंबर जो है केजरिवाल का होने वाला या आपको लगता हमें टॉस करना चाहिए केजरिवाल तेजस्वी या राहूल गांदी एक बात बिल्कुल साफ दिखाई दिए रही कि जिस तेजी से चक पर आते हैं और सारी चीजे गुमने लगती है मुझे लगता है अर्विन केजरिवाल पहले नंबर निशाने पर हैं क्योंकि उनको दिल्ली बहुत खटक रही है और दिल्ली में जिस तरह का उन्होंने महौल बना दिया है कि सारे लोग तकरीबन मान के चल रहे हैं एक माइं तो उत्तर भारत को उन्होंने तकरीबन विपक्ष विहीन बनाने की तयारी कर दी है मुझे आशंका है अभिसार 24 से पहले हो सकता है कि वो राहुल गांधी को भी घेरने की कोशिश और राहुल गांधी के खिलाब भी मुकदमे बाजी करने की उनको चुनाव प्रचार में स इसे कहते हैं एक अजीबो गरीब किसम का डिस्टोपिया एक अजीबो गरीब किसम का कलपणा से भी विच्चत्र हो रहा है यह लोग आम आदमी पार्टी को खत्म कर देना चाहते हैu यानिकि इस धरती से वो नेस नाबूद हो जाये नामनिशान खत्म हो जाए कोई और पार्टी ना बचे सिर्फ भाजपा बचे उसके टॉप लीडर बचे वो प्रचार करें और सारी जंता उनको वोट कर दे जिन्होंने वोट कर दिया दूसरी पार्टी इसको उनके लिए तो वो तैयार ही हैं मीडिया भी कहेगा उनके पार्टी लीडर भी कहेगा कि य अंटी नैशनल हैं या अंटी हिंदू हैं आयोधिया के मंदिर का जिक्र किया भाशा ने तो उस मंदिर के उद्गाटन के दो दिन बादी खबर आ गई थी कि वहां भी करॉप्शन का अलिगेशन है लैंड डील हो रही है तरह तरह के लोग फायदे उठा रहे हैं उस डील का यह भी देखिए करॉप्शन सिर्फ पैसा के पैसे के लेंदेन की बात नहीं है ना करॉप्शन वहां भी है जहां हमने चंदीगड की चुनाव में यह ना भूलें सी एजी ने बाकाइदा मोदी सरकार की महत्वा कांशी योजनाओं में करॉप्शन को फ्लाग उफ किया था और फिर आपको याद होगा वो तीन अधिकारी जो इनको ट्रांसफर कर दिया गया तो मगर मैं यह देख रहा हूँ यहां पर भाशा यह वाकई जो मैं बार बार उस शब्द का इस्तमाल करता हूँ एक किसम की मतलब लोकतंतर का जिसे मजाग कहते है ना वो चल रहा है एक आप भरश्टाचार के तहट पूरे विपक्ष को जेल में डाल दो और दूसरी तरफ हमने चंडिगड मेयर चुनाव का भी वो नजारा देखा कैमरे के सामने करप्शन करो तो कहने का आरती है क्या खजब का टूल किट है अधिकारियों के तहट जो पूरी तरह से कॉम्प् बना दिया है एक राजशाही का मोधी जी राजा है एक मोनार्ग की तरह वो एक्ट कर रहे और उनकी पूरी टीम राजा की इच्छा को एक्जेक्यूट करने के लिए जो सही समझती है वो करती है तो बहुत इंपोर्टन्ट है और जिस तरह का वीडियो मेसेज उन्होंने अ एकड़ जमीन के हिसाब से वो इतना बड़ा केस बनता है आपका गुजरात जहां करोडों रुपे का नशे का समान आता है लेकिन हमें कहीं पता नहीं चलता कि वो कहां गया और नरेंद्र तोमर के बेटे एक स्टिंग ऑपरेशन में करोडों की बात करते हुए दिखाई देत कि ये संगोल युग में सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के सामने जो लोग खड़ें जो चैलेंज कर रहे हैं वही निशाने पर आएंगे बाकि सारे लोगों को चंडीगड को तो ये एक्स्प्लेइन कर भी नहीं सकते लेकिन दुख है बोले का कौन इतना साफ साफ चंडीगड ने कहा था कि आप जो है पूरा निगरानी में इस प्रक्रिया को करो और निगरानी में ये प्रक्रिया होती है और आट वोटों को जो है रद कर दिया जाता है मैं सवाल भ्रष्टाचार के मुद्ध की बात हम कर रहे हैं आपर प्रग्या जो दोहरे माबदंड है देखिए आप भ्रष्ट पर कारवाही करें ये मैं अपने दर्शकों को बार-बार कहता हूं अंधभक्त अक्सार के मैं मारे कॉमें इन पर इतने तामा आरोप थे मुद्दा यहाँ पर दोहरे मापदंड का है मुद्दा उस वाशिंग मशीन का है जिसमें जो बैट जाए वो साफ हो जाता है मगर बाकी सब भश्ट है अब ये भी देखिए दो ही दिन पहले ख़बर आए कि महराष्ट में जो फंड्स दिये जाते हैं लोकल एरिया डिवल्लप्मेंट के लिए उसमें भाजपा के और उसके साथियों को सारा पैसा मिल रहा है पान सो करोड मिला है और जो ऑपोजिशन है उनको कुछ नहीं मिला जीरो करोड मिला तो इसको हम किस काटेगरी में डालेंगे यही मुद्दा है जो लोगों के सामने जाना चाहिए लोगों को खुद भी उठाना चाहिए कि भई डेवल्लप्मेंट का पैसा अगर नहीं जा रहा है तो फिर आप सबका विकास, सबका साथ कैसे कर रहे हैं लेकिन अभिसार मुझे लगता है रामराजवाला तो यह सब नहीं हो रहा हुता लेकिन दिक्कत है कि इस पर बात कौन करेगा जो बात करने वाले विपक्षी नेता है उनको आप E.D. के चकर में गुमाई रहते हैं मगर भाशा, मैं ने, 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 आपने एडी के विए मामला आया था उन्होंने उसमें दखल नहीं दिया आप जानते मामला निकल गया अभिशेक मनु सिंग भी तमाम राजनीतिक दलों के दुमाइंदे बन कर गए थे कि भाई हमें जांच एजिंसी से बचाईए क्या का था Chief Justice of India D.Y.C. अंदरशूड ने कि नहीं साहब हम इस पर कोई blanket आदेश नहीं जारी कर सकते आप individual cases लेकर आईए फिर individual case आया Manish Sodia का Supreme Court ने कहा कि इसमें साहब आपके पास जो सुबूत है वो एक दिन नहीं टिक पाएगा लेकिन तब भी Manish Sodia को बाहर नहीं निकाला मैं कहारी हूँ जहां पर नियाय पालिका को नियाय करना चाहिए आप देखिए वहां observation देखे चुप हो जाते हैं और इन तमाम मामलों में मैं कहारी हूँ कि हेमन सोरेन वाला मामले में भी जिस तरह से माहौल बनाया गया जिस तरह से नितीश को नितीश के जाने के बाद लालू और तेजस्विन क्या अदालतें देख नहीं रहीं लेकिन दिक्कत ये है इस तारीख में 2024 में कि जो संगोल योग है उसमें नयाय पालिकाएं भी है वो तकरीबन इसी तरह का माहौल बना रही है कि जो राजा चाह रहा है हम उसको काउंटर नहीं और नहीं प्रग्या मुझे ऐसा लगता है ये माहौल इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि भाजपा के पास दो चीज़ें एक तो 22 जनवरी के बाद उग्र हिंदुत्य के साहरे जो है वो आगे बढ़ रही है और फिर प्रचारतंत इन तमाम मुद्दों को सुविधावादी अंदास से उठा रहा है क्या आपको लगता है ये जो दोनों चीज़ों का कॉंबिनेशन है उग्र हिंदुत्व और प्रचारतंत्र के जरीए विपक्ष पर लगातार हमला करना ये जो दो का कॉंबिनेशन है ये इनके पास एक अचुक जो है जिसे कहते हैं हत्यार है एक तरह से है लेकिन बीजेपी ये करने के लिए क्या कर रही है पहले वो करप्षन को एक इमोशनल मुद्दा बना रही है एक मुद्दा ऐसा बना रही है जो ऑपोजिशन में ही समाहित है पूरी तरह से लेकिन करप्षन एक एक एकनॉमिक इस्यू है सरकार के खुद के फाइनस मिनिस्ट्री के पेपर ये कहते है वो सल्यूशन भी देते है कि करप्षन से कैसे लड़ा जाए करप्षन नेता करप्षन होता है यह सब को पता है उनको सजा भी मिलनी चाहिए हमेशा यह तो रहेगा ही लेकिन करप्षन से कैसे लड़े उस दांचे से कैसे लड़े जिसमें करप्षन होते क्या बीजेपी वो कर रही है यही तो असली मुद्दा तो यह है नहीं तो हर सरकार में कोई ना करप्ष होगा कोई ना कोई क्लीन होगा किसी ना किसी को क्लीन चिट्टी मिलती रहेगी यहां तो प्रग्या जो करप्षन है वो एक बेchemical नोशन है कि सवर और सिर्फ विपक्ष करप्ष है और आप देखे जैसे ही एक शक्स का नाम आता है हेमन सोरेन का सबसे लेटेस एक्जामपल है या आप लीजी अर्विन केजिवाल, मनिस सोधिया, सतेंदर जैन, संजे सिंग आप इन सारे लोगों के पक्ष में जो महौल होना चाहिए था कि आप सवाल पूछते कि क्या एविडेंस है कि यहां बहुत एहम मीडिया का रोल है आप देखिए पिछले तीन निन सारा मीडिया बस यही महौल बना रहा है कि अरे अभी तक गिरफतारी क्यों नहीं हुई कोई कैमपेइनर बन गए है कि विपक्ष के नेताओं का एरेस्ट कम होगा अर्विन केजरिवाल को संबन मिलता है और पूरे मीडिया में जो गोदी मीडिया है लगाता डिबेट सिर्फ इस बात पे होती है कि अर्विन केजरिवाल कितना भरष्ट व्यक्ति है तो जो शक्स पूरी पॉलिटिक्स इसलिए कि कि भरष्टाचार के खिलाफ आंदोलन अर्विन केजरिवाल आम आदमी पार्टी अब आप देखिए उस व्यक्ति की जो पार्टी है उसके सबसे ज़्यादा लोग करॉप्शन के चार्ज में अंदर है यानि एक मेसेज उन्होंने दे दिया है कि हम ही सिर्फ इमानदार है और बाकी सारे लोग भरष्ट है और मुझे ऐसा लगता है यहां पर भाष्टा कि देखिए टिक वही व्यक्ति पाएगा जो विचार धारा पर ठोस हो जो अपनी इस राजनीतिक लड़ाई पर अडिग हो वज़ा है कि चाहे राहूल हो चाहे तेजस भी हो और काफी हद तक केजरिवाल अब इन्फाक अब इसमें हमें हेमन सुरेन को भी जीतना जोड़ना पड़ेगा क्योंकि हेमन सुरेन चाहते अगर वो बील कर लेते तो आज की तारिक में इडी उनके चरंड हो रही होती वो भी पलतू राम हो जाते बिल्कुल अगर वो नहीं किया उन्होंने और उन्होंने जाते जाते अपनी जगा किसी और को मुख्य मंत्री बना दिया मेरे ख्याल से व्यक्ती वही टिक पाएगा जो एक विचारधारा पर कायम है वरना वरना तो कॉंप्रमाइज की स्थिती हमने देखिए कि महराष्ट कैसे हुआ उससे पहले गोवा कैसे हुआ यानि एक बात बिल्कुल साफ है अभी सार की आने वाले दिन बहुत चैलेंजिंग है विपक्ष के लिए और विपक्ष को अपने को विचारधारा और इस स्टैंड पर रखना है कि किसी भी स्थिती में कॉंप्रमाइज ना करें चाहे कीमत कुछ भी चुकानी पड़े लालू यादव उसकी जीती जाकती मिसाल है बिल्कुल चलिए अब हम रुक करना चाहेंगे अपने दूसरे मुद्दे का और दूसरा मुद्दा ये है कि नितीश कुमार ने नौवी बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपतली एक बार फिर पलट गए मगर पलटनी के बाद एक प्रतिक्रिया भी बिहार में हो रही है उनकी आलोशना भी हो रही है और समानांतर तोर पर तेजस्वी जो लगातार नौकरी के मुद्दे पर सांप्रदाइक सोहार्द पर अपनी बात रख रहे थे उनका भी कद बढ़ रहा है खासतोर से जब जाच एजनसीज ने उन पर भी निशाना साधा उनके पिता पर निशाना साधा इसका बिहार की राजनीती पर क्या असर पड़ेगा क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगी प्रग्या अबिसार आज के समय में सत्ता के लिए हर कोई कुछ भी करने को तयार है कोई भी किसी का हाथ ले लेता अपने हाथों में और फिर कुछ समय तक आगे बढ़ते हैं और फिर हाथ खींच लिया जाता है अब्वियसली नितीश कुमार इसका सबसे बड़ा सबसे शांदार प्रतीक है पर दूसरी पार्टियों को भी सोचना पड़ेगा कि वो अपने मुद्दों पे अटल रहें बिना कॉम्प्रमाइज के भाषा क्या है इस मुद्दे का पंच देखे मेरा मानना है कि यह संभवता पल्टू जी की आखरी पल्टी है इसके बाद इतनी गुंजाईश बचेगी नहीं नौवी बार वैसे ही वो बन रहे हैं मुक्यमंत्री पूरा का पूरा जो महौल बना है बिहार की राजनीती में क्योंकि मोधी जी के लिए बिहार को फता करना अपने बल्बूते बहुत मुश्किल था और वो कोई कॉम्प्रमाइज दो हजार चॉबिस से पहले नहीं करना चाहते उन्हें 400 प्लस सीटे चाहिए लिहाजा सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन उनकी लिए यही था बिहार में विपक्ष और मजबूत होगा क्योंकि अब टक्कर बहुत सीधी होगी क्या है अभी सार इस पे आपका पंच इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि मैं इसे नितीश कुमार के पतन के तौर पर देखता हूँ और इसी के साथ बिहार के एक दिगज के तौर पर तेजस्वी आदव का उदा है मगर उनके सामने लोग सभाचुनाव में ब्रैंड मोदी खड़े हैं अगर ब्रैंड मोदी को तेजस्वी पतखनी दे पाते हैं तो यह भी हो सकता है कि बिहार की सियासत में उनका दर्जा अपने पिता के आसपास भी आ सकता है अगर हम राजनी तिक दिगज की बात करें इस पूरे मुद्दे को अगर हम देखें भाशाद आप तो देखिए नितीश की बात करें आपको याद है उन्होंने विधान सभा में रिप्रोड़क्टिव हेल्थ पे जो बयान दिया था याद है आपको प्रधान मंत्री से लेके स्मृति इरानी से लेकर और मैं नहीं भूला हूँ भाशपा की जो विधायक है महिला विधायक रो रही थी हम सो नहीं पा रहे हैं ठीक है समराच चौधरी मुरेठा बान लिया मुरेठा मैं तब ही उतारूँगा वो भूल जाए सडकों पर भाशपा के नेताओं को रज रज के पिटाई की थी पिटाई की थी ठोकाई की थी किस मुह से जाकर आप जो आप उनको सिर पर बठा लिया सत्ता के लिए सब कुछ संभव है और यहां मुझे लगता है कि बिहार की धर्ती ने मोदी जी को ये भी सबक सिखाया है कि आप सत्ता के लिए क्या कुछ करना चाहते हैं वो सब कुछ बिहार में आपको करना पड़ा रहा है क्योंकि बिहार महराश नहीं बना इन्होंने पूरी कोशिश की की तोड़ ले लेकिन यहां जो पैतालेस है वो पैतालेस रहे उनके पास सबसे अच्छा ओजार था कि आप पल्टू राम जी को कहिए कि दुबारा पल्टी बारिये और आप ही उख्य मंत्री बनिये मैं तो सोच रही थी कि डिप्टी सीम वो बने है जो पगड़ी बांदे हुए है और तो और देश के ग्रिय मंत्री बता रहे थे कि दर्वाजे बंद हैं लेकिन यह राजनीती जो है मोदी जी की जैसे ही वो किसी की बुराई करते हैं तो मुझे डर लग जाता है कि उसको शामिल करने वाले हैं हमने सब ने देखा कि उन्होंने क्या किया अजीत पवार पे हमला कर रहे थे खुद प्रधान मंत्री भाशन दे रहे हैं और आप देखे कुछी दिन बाद उसको शामिल कर लिया और ये मुझे लगता है इसलिए अच्छा रहा बिहार की राजनीती में क्योंकि नौ बार वो देख चुकी और अब वहां पर वाप से जो तेजस्वी की होनी चाहिए विपक्षी पार्टियों की होनी चाहिए भागपामाली की जो होनी चाहिए आप सोचते हैं जो तेजस्वी ने जो कहा है कि नितीश खतम जनतादल उनाइटिड का ये आखरी चुनाव है क्या आपको लगता है हम उसूर बढ़ रहे हैं या ये बहुत ज़्यादा आशावादी रवाईया है मुझे लग रहा है क्योंकि बिहार चुनाव के लिहासे बहुत फॉर्टाइल रहा है और अभी भी बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल स्टेट रहा है उसमें तेजस्वी का यह आशा यह आशावान होना बहुत पोटेंशियल है इसकी जमीन है सवाल यह है कि जमीन का इस्तमाल कैसे करता है विपक्ष और अब तो बिल्कुल मैदान साफ है क्योंकि अब नितीश जी का कोई ग्लैमर नहीं है और 45 उनके पास सीटे रही है उनका इस्तमाल सिर्फ और सिर्फ आज मैं इसमन से कहना चाहती हूँ कि लोकसबा चुनाओ तक है ताकि वो पुराना रिपीट हो सके 38-39 38-39 प्रग्या क्या आपको लगता है कि इससे नितीश का नितीश के इस पतन के साथ ब्रैंड तेजस्वी का उदाय हुआ है क्योंकि देखिए दो चीज़े हो रही है एक तरफ ED का भी दबाव था नितीश का पलटना था तो क्या ये ब्रैंड तेजस्वी इतना मजबूत हुआ है कि वो प्रधान मंत्री क्या मुकाबला कर पाएगा अभिसार ये मेरे लिए अभी कहना थोड़ा मुश्किल है इसलिए क्योंकि सबसे जो ज़रूरी चीज़ जो भी हुई है वो ये कि नितीश कुमार अपने टर्म्स पे नहीं गए इस बार भाजप्या के पास याद रखिए पिछली बार उनोंने इसलिए वो गटबंदन तोड़ा था इंडिये के साथ कि उनको लगा था खत्रा कि मेरी पार्टी कहीं टूट जाएगी बीजेपी कुछ कर रही है अब वो खुद अपनी मर्जी से गए है तो अब उनका कोई अस्तित्व वैसा नहीं रहेगा अपनी ही पार्टी में जैसा वो चाहते हैं चीफ मिनिस्टर भी भाशा सही कह रही है मेरे हिसाब से कि वो अब शायद लास्ट है उनका चाहे वो जैसा भी हो तेजश्वी आदव के लिए ये मुश्किल है क्योंकि मंडल और कमंडल का जो मिशरन शुरू हो गया है जो हिंदी बेल्ट में बहुत स्ट्रॉंग एक रूप लेके आ रहा है अभी तो शायद उनको बहुत चैलेंजिंग इंवार्मेंट फेस करना पड़ेगा पर पॉलिटिक्स में कभी भी ऐसा नहीं होता है कि इंपॉसिबल सिचुएशन है आप जैसे लड़ेंगे वैसे आपको उसको रिजल्ट भी मिलेगा कभी भी ऐसा नहीं होता है किसी भी फील्ड में पॉलिटिक्स में कि आप मेहनत करें और आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा मुश्किल तब आएगी अगर वो हताश होके बैठ जाएं जो हमें लग नहीं रहा उनके बयानों से कि वो हताश है कि 96 से नितीज जी और भाश्पा के साथ साथ चल रहे हैं खाली कुछ सालों के लिए 2013 में उन्होंने अपना साथ छोड़ा था जब मोदी जी का नाम आया था फिर 2015 में वो वापस चल रहा था कि जो गए हैं जिसका जिक्र प्रग्या ने किया था मगर इस बार जो है एक अजीबो गरीब रहस से है बार बार दो लोगों का नाम आ रहा है विजए चौधरी और अशोक चौधरी ये इनके मंतरी थे और भाश्पा खुद अपनी तरव से कहती रहती है कि नितीश कुमार मानसिक तोर पर असंतुलित हो गए हैं भूल जाते हैं ये हैं क्या-क्या नहीं का उनके बारे में तो ये जो है ना मामला ये सिर्फ नितीश की अवसर वादिता नहीं है परदे के पीछे ये दो लोग काम लगातार काम कर रहे थे अशुक चौधरी विजय चौधरी जो सेतु का काम कर रहे थे भाजपा के लिए लगातार नितीश को समझा रहे थे कि भाई देखो ये राम मंदिर के लहर में जो है हम बह जाएंगे हमें पास सीटे भी नहीं मिलेंगी तो ये एक फैक्टर भी था परदे की पीछी जो लगातार काम करा था ये था कि उनके जो सांसद हैं नितीश जी के सांसद हैं वो सांसदों का दिमाग में था कि हम अगर बीजेपी के साथ नहीं गए तो नहीं जीत पाएंगे और हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि सब कुछ होने के बावजूद उन्होंने हरिवंश बाबू से रिष्टा नहीं तोड़ा था यानि खिड़की नितीश जी हमेशा खोली छोड़ते हैं क्योंकि वो जिस तरह से भाषपा के साथ गए वो तो जदियों के ही तिकट पर गए थे ये जो पूरी डील है इस डील के पीछे की जो कहानी है वो निश्चे तोर पे जब वो वापस आएंगे या उनको बीजेपी निकाल देगी तो बीजेपी ही बता सकती ही कि डील क्या ह है उनको जैसे ही लगता है कि उनकी पार्टी पर हमला हो सकता है पिछली बार भाषपा खाने को तैयार थी जब वह भाग के राबली के पास गए थे तो इस बार की जो डील है वो बहुत कॉम्प्रमाइज है जिसमें नितीज जी अपना पूरा ग्लैमर खो चुके हैं और य किस तरह से उन्होंने मांजी को विधान सभा में बिलकुल गाली गलोज की भाषण में उनकी उपर और यह उनका अंदाजे बया नहीं रहा है ऐससे पहले प्रग्या अब यहां पर सवाल ये पैदा होता है क्योंकि हम बिहार चुनावों की बात कर रहे हैं लोग सभा की बा उसके मुकाबले तेजस्वी का ब्रैंड और बढ़ा है आपने ये भी देखा था कि जब ये पूरा घटना करम होता तो उने का ति नहीं मैं नितीश को गाली नहीं दूंगा वहार लिए आदरणी है वो लगातार खुद को एक स्टेट्समें के तौर पर साबित कर रहे है तो एक तरफ तेजस्वी का कि ये दस्तक है तूसरी तरफ क्या आपको लगता है ब्रैंड मोदी कमिंग तोगेदर विद नितीश ये अभी भी लोग सभा में एक विनिंग कॉमिनेशन है या तेजस्वी से भेज सकते हैं राहूल गांदी के मौजूद्गी के साथ अभी लगातार रिइंवेंट करते हैं जो विपक्ष नहीं दिखाए देता है एक चक्कर इसमें ये भी है कि एक एकसेस हो जाता है पॉलिटिक्स में किसी बी चीज़ का एकसेस अगर बिल्ड हो जाता है तो उसमें जनता की तरफ से रियाक्शन आ सकता है कि भाई आप अपनी मन म नहीं कर रहे हैं यह ओपोजिशन को एक पॉइंट के बाद कहना जरूरी भी नहीं होगा लोगों के सामने प्रत्यक्ष होगा कि कभी आप करप्शन को इस चीज़ पर बैंक करना पड़ेगा और देखिए मुझे लगता है कि इस बार क्योंकि हम वोट बैंक की हिसाब से दे BCB है कुर्मी के अलावा अती पिछड़ा और पिछले पांसा सालों में बीजेपी ने अती पिछड़े पे बहुत ग्राउंड वर्क किया है यानि वो खिसकने की तैयारी में है जाएगा वो बीजेपी के पास लेकिन यहां जो तेजस्वी और बाकी विपक्ष के लिए ग्र सब्सक्राइब नितीश नहीं बन पाए पहली बार हुआ है कि नितीश मुख्यमंत्री है लेकिन जैसे ही तेजस्वी आए है जहां नौकरियों की बारे में बात है लोगों ने तेजस्वी जिंदाबाद के नारे लगाए और यह बहुत बेचैन करने वाला था नितीश जी क बी और जिसको वो लगातार क्लेम करें कि पिछले सत्रा महीनों का जो काम है आप याद रखिए जब नितीश जी पलती मारे हैं तब भी उन्होंने यही कहा कि सत्रा महीनों का काम है और बिरोजगारी को एक सेंट्रल फोकस में लाने में बहुत हद तक तेजस्वी कामयाब ह हुए और उन्होंने लोगों तक पत्र पहुचाया नौकरियां दिलवाई है तो यह जो एक मुद्दा है और साथ ही मुद्दा मुझे लगता है कास्ट सेंसेस का है अगर इस पर यह लोग प्ले कर जाते हैं क्योंकि बिहार में उस तरह का कमनल डिवाइड अभी तक उत्तर प्रदेश नहीं है बिहार लाग कोशिशों के बावजूद आपने कोशिश की दंगा फसाद फैलाने के लिए लेकिन उस तरह की नफरत नहीं है और उस तरह का वेजिटेरियनिजम भी नहीं है कि आप सब को शाकाहारी बना देंगे तो बीजेपी के लिए मुश्किल है उस के तीसरे बुद्धे का वो है इंडिया गटबंधन हर हफदे एक खबर आ रही है कि आल इस नॉट वेल इंडिया गटबंधन में ममता बैनर जी के साथ तनाव लगातार बढ़ रहा है अब राहूल गांधी पश्चिम मंगाल में प्रवेश करते हैं अपनी निया यातरा के जरीए उनके कार का शीशा तूटता है अधीर अंजन चौधरी उसे लॉइन ओर्डर के साथ जुड़ देते हैं जबकि वो बहुती सामान ने घटना थी अखिलेश यादव ने 11 सीटे दे दी अब कॉंग्रेस के नेताओं ने कहा कि नहीं साब हम तो अभी तयार नहीं है त अहुल गांदी की ये न्यायात्रा खतम होते होते ये भी अब एक सवाल पैदा हो ही रहा है भाशा क्या है इस मुद्दे का पंच देखें अभी सार मेरा मानना है कि जिस तरह से विपक्षी पार्टियों को करो या मरो के मोड में उतरना था और अपनी तमाम महतोकांग्शाओं को किनारे रखके हाथ मिला के लोकतंत्र को बचाने के लिए आना था वो परिघटना हो नहीं रही है और दिक्कत ये है कि आप ट्राजडी कुछ और होने इसकती क्योंकि बचेगा कोई भी नहीं अब इसार क्या है इस पर आपका पंच इस मुद्धे पर मेरा पंच ये है कि ये कही न कहीं कॉंग्रेस का एहंकार है और कॉंग्रेस को लगता है कि वो नजानिक किस युग में जी रही है अगर अखिलेश ने आपको 11 सीटे दी हैं वो इसलिए दी हैं क्योंकि आपकी तरफ से कोई कारवाई नहीं हो रही थी कोई प्रतिक्रिया नहीं हो रही थी सबसे बड़ी बात अब भी पार्टी के छुड़ भाया नेता इसको बिगाड़ने में लगे हुए जबकि आप जानते हैं उत्तरपदेश विधान सभा में कॉंग्रेस का एक विधायक नहीं है और लोकसभा में सिर्फ एक सांसद है वो भी बड़ी मुश्किल से भाशा यह बहुती अजीब और गरीब भात है यहां कि अखिलेश यादव जो हैं वो 11 सीटे देते हैं अब इसको लेकर दो तरह की बाते हो रही हैं पहली बात कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई जब कॉंग्रेस से बात ही नहीं हुई इस एली किस तो आपने 11 सीटे क्यों दे लुए दिते हैं देखें अभी सार मेरा माना है कि अखिलेश ने भी अपना दाओ चला 11 सीट दे के और उन्होंने कोशिश की कि वो एक अपर हैंड मैं आ जाएं और उसके साथसाने उन्होंने पहए उन्नОने अपने दूने अपने कैंडड़ी पार्टी बने अपने वनके क नहीं है यह दिखाने की कि हमें इंडिया एलायंस को जिन्दा रखना है और उनाइट दिखाना है कि आप सब साथ हैं क्योंकि अगर आप साथ नहीं है तो ना ममता बेनरजी बचेंगी और अखिलेश बाबू बचेंगी यह अभी तक यह मैचुरिटी पॉलिटिकल कि अब कम से कम आप लोग आपस में ही जो लड़ रहे हैं दूसरे को नीचा दिखाने के लिए और ममता बेनरजी को भी थोड़ी मैचुरिटी दिखानी चाहिए वो एक कोई आज की अभरती हुई एंग्री वुमेन नहीं है आप मुख्यमंत्री है ममता जी थोड़ा आपको जो घटनाएं होती है अबिसार ये बीजेपी को और ज्यादा हतियार देने वाई होती है बिल्कुल जो कहते है न उसका जो विज्वल इंपक्ट है और खासकर प्रचार तंत्र के जरिये जब आप जनता तक ये कहते हैं देखिए ये तो भानुमती का कुन्बा है यहां पर हर राज में कोई ना कोई ऐसा नेता है जो अपने क्षेतरी दल को गाली दे रहा है चाहे अधीरंजिन चौधरी हो चाहे वह नाना पटोले हो चाहे हर राज में आप देखिए वही हो रहा है आपको याद होगा अजे कुमार ललू को ये अरोप आया था कि इनकी पार्टी नहीं इनको हरा दिया अब वो ये नहीं कह रहे हैं कि ऐसा हुआ लेकिन अब तो हम आगे जाके ये भी देखेंगे कि सारी पार्टी सिर्फ कॉंग्रेस ही नहीं इनमें आपस में भी लड़ाईया होंगी आपस में जगड़ क्योंकि ये हमारी भारत की पॉलिटिक्स का एक एचर भी है एक हमेशा रहा है जगडा लड़ाई विवाद फसाद लेकिन आज की जो समस्या है वो ये है कि एक बहुत पाफुल पार्टी भाजबा के रूप में आ गई है उसके एलाइज भी हैं कहीं कहीं पे जो काफी मजबूत हो जाते हैं एक दूसरे को मजबूत करते ह तो इस तरह के एंवाइमेंट में जैसा रियाक्शन आना चाहिए क्या ओपोजिशन सारी पार्टी ऐसे रियाक्शन करी है तो शायद नहीं इसलिए मैंने कहा कि था ही कहां इंडिया गट बंदन इंडिया गट बंदन तो तब बनता जब किसी सीट शेरिंग के मुद्दे प आप क्या विकल पेश करना चाहरे हैं यह तमाम मुद्दे जिनका जवाब इगट बंदन अभी भी नहीं दे रहा है बहुत बहुत शुक्रिया प्रग्या और भाशा आपका इंडिया की बात में बस इतना ही अभिसार शर्मा को दीजिए जासत नमस्कार